हां जी साश्रीकाल सार्यानु आज मैं फेर तड़े सामने हाजी रहां अपनी नेक्स्ट वीडियो लेके ते लास्ट वीडियो दे विच मैं पीटी इदी जर्नल इंट्रोडक्शन देती सेगी कि पीटी एक्षाम्टियां टाइप सुनी हैं ते की की सेक्शन्स ओंदे ने इस सारा सी डिसक्स किता सेगा मैं अपनी लास्ट वीडियो दे विच ते आज मैं डिसक्स करांगी कि जड़े साथे कुछ क्वेशन्स उंदेने स्टूडेंट्स दे कि सानू मतलब एक्जाम दे विच केडियां गल्लादा त्यान रखना पैंदा है ते केडियां मतलब केड़े पैज साथे सक्षि कोर्ण एिफेक्ट कर दें ति मैं कुछ क्वेशन्स दे लिस्ट बंढवाइं ते लिस्ट में सेक्षिन वास बनाएं यह विडियो स्टाट करने तो पहलना मेरी रिक्वेस्ट एक्वेस्ट थानूं सारे अनूँ कि प्लीज जे तुसी हले तक मेरे चैनल नोसक्ष नहीं कीता था subscribe कर दो तो ते ये तशन मेरिया वीडियोस पसां दा रहले है तो प्रीज लाइक माई वीडियोस जए किसे दे काम आ सकती है था प्रीज शेहर दीस वीडियोस ते अच मेरा next topic है गया getting a frequently ask questions जो students दे most questions उन्दे मैंने एक्जाम दे रिलेटेड तो सबताव पहला क्वेश्टन स्टूडेंट्स था एही होंदा है कि डू आई नीड टू स्पीक फास्ट टू अर्न हायर स्कोर कि जे मैं बहुत ज्यादा फास्ट इंग्लिश बोल रहे हैं ता ओं मेरे स्कोर नो एफेक्ट कर दी है मतलब मेर कंप्यूटर नो जो तुसी बोल रहे हो ओं समझ आना चाहिए कि तुसी एक्च्वल जादा फास्ट बोल रहे हो ता ओं कंप्यूटर नो समझ नहीं आएगा इवन कई वर्स उन्हें कि सान्नों खुद भी नहीं समझ आँदे कि यसी की बोल गे तुसी ए चीज दा त्यान र होएगा सो बैटर है कि तुसी एक मॉडरेट पेस थे बोलो मतलब एक मॉडरेट जी पेस होनी चाहिए यह भी नहीं होना चाहिए कि कदे तुसी रुख गे उस तो बात तुसी बोलना स्टार्ट की ता मतलब अगर कि ते फुल स्टॉप आ रहे है पैराग्राफ दे विच त कदे तुसी रुख गे एक सेकेंड़ दा ब्रेक देता है उस तो बात तुसी बोलो एमें है कुछ भी नहीं है ज़ी मॉडरेट पेस्थे होना चाहिए थे ब्लए एददा निया कि स्टार्टिंग चे तुसी फ faithisch कर्थी तो हों चीज़ां थाड़े स्कॉर्स고 एंद़ा मतल कॉर्पोरेट एक्स्टेंसे विकाबलरी येस इट विल एफेक्ट यूर स्कोर मैं पहला भी डिसकस किता सीगा कि जिन्नी थ्वाड़ी वकाबलरी स्ट्रॉंग होए की उन्ना जदा थ्वाड़ा जड़ा स्कोर है वो बैटर आएगा मतलब जिमें असी वकाबलरी दी गल कर द सब्सक्राइगा कि उस पैराग्राफ दे विच एच्छल जो क्या की रहे हैं सो तुसी लाइन्स नू रिलेट कर सकते हो कि इस लाइन दा आंसर ए हो सकते हैं इन केस जित अनुदा कॉंटेक्स समझ आ गया तुसी ऑप्शन्स दे विच्छो चूस कर सकते हो कि मैं एथे केड करके ही तुसी मतलब अगर समराइज स्पोकन टेक्स दी गल कर रहे हो या तुन राइट राइट फ्रम टेक्टेशन है गया या फिलिंग दा ब्लैंक्स है गया ते उत्थे त्वाड़ी वकाबलरी इस मोस्ट इंपोर्टेंट और जित्थे अपा गल करिये स्पीकिंग सेक् अगर थो इमेज दिख रहे है तो समझ नहीं होंदा कि मैं एक्टे की बोलना है मतलब मोस्ट आप टी केसिस जे थोड़ी कोई पिच्चर आगी थोड़ी स्क्रीन ते तो जे थोड़ी वकाबलरी स्टॉंग होएगी ता तुसी इसली उस इमेज ते बोल सकते हो ते सेम एक न से थोड़ा रीटा लेक्चर दे विच भी फॉलो हुंदा है कि तुसी कि मैं उस चीज नूँ ओवरकम करना है कि मैं मतलब वकाबलरी नूँ अपनी स्टॉंग करना इस मोस्ट इंपोर्टेंट इन केस ऑफ पीटी एक्जाम नेक्स्ट क्वेशन आन दा है कि विल माई मतलब जे थोड़ा एक्सेंट बहुत वदिया है गया ते थोड़ी स्कोर नो इंपक्ट कर दें मले एक्सेंट दी अपां गाल करिये तो थोड़ी जड़ी चेकिंग है वो ए आई ने करनी है मतलब तुसी अपना पेपर के कम्प्यूटर नो सम्मेट कर रहे हो किसी परसन नो सम्मेट नहीं कर रहे हो इन केस अगर थोड़ी हुमन दी इन्वाल्मेंट है थोड़ा कि टीचर पेपर चेक कर रहे है तो माइट भी ओ कंसेडर करे कि मैं एक्सेंट नो मतलब इदे एक्सेंट नो मार्क्स देने या नहीं देने बट कम्प्यूटर दे विच एमेदा कुछ भी नहीं है जे थोड़ी वाइस क्लियर है गी है मतलब थोड़ी वर्ड्स क्लियर ने तुसी कि मैं उन्हानों परनाउंस कर रहे हो वो सारा कुछ क्लियर है ता फिर थोड़ा एक्सेंट कोई मैटर नहीं करता बट हां अगर तुसी एज़ने नेटिव स्पीकर बोल रहे हो तब बट ऑबियस है कि वो उस चीजनों एफेक्ट करेगा बट एक्सेंट दा मतलब सिर्फ एथे एही है कि जो तुसी बोल रहे हो ओ थाड़े कंप्यूटर नों समझ आना चाहिए है मतलब एमें नहीं है कि तुसी अपना एक्सेंट था फॉलो कर रहे हो बट कंप्यूटर सेशन क्लियर है या थोड़े वर्ड्स क्लियर ने तो चीज थोड़े स्कूर नों एफेक्ट कर दिया इनकेस थोड़े वर्ड्स क्लियर नी तो थोड़े फ्लूएंसी क्लियर नी है तो थोड़े वो स्कूर आटोमेटिकली कर दे जानगी तो एचीज़ां एफेक्ट कर दिय है next question on the key what should I do if I discover that the headphone or microphone is not जदो भी तुसी एक्जाम सेंटर दे विच एक्जाम देन जान दे होता जदो थड़ी सारी बाहर दियां फॉर्मालिटी पूरियां हो ज़नी है ति उस तो बाद हो थड़ा पहला मतलब जड़ा विफटा एक विश्ण होंदा है कि तुसी जाकर अपना हैड़फोन चेक कर लो यह सब तो बेटर है मतलब एद्दा कुछ नहीं होंदा तुसी एक वार चेक करना जिन्नी वार तुसी कमफर्टेवल हो जिन्नी वार थड़े माननों तसल्ली होगी कि हां मैं मैंनों सुन भी ठीक रहे है मतलब उत्थे ता उना दे जड़े हैड़फोन ने वह बहुत फाइ तुसी उसे टाइम एक्जामेनर नो कह सकते हो कि या ता मेरे हैड़फोन दे विच कुछ मतलब नहीं सुनाई दे रहा है कुछ नवायस आ रही है या तुसी कमफर्टेबल नहीं हो है तुसी स्टार्टिंग दे विच भी कह सकते हो बट इन केस जूरिंग एक्जाम जे थान हैड़फोन चेक कर सकते हो जिए थानो कोई इसू है गया वो तुसी एक्जामेनर नो कह सकते हो ते इन बिट्वीन एक्जाम जे थानो लग रहे है ता भी तुससी एक्जामेनर नो एचीस पॉइंट आउट कर सकते हो तो उसे टाइम चेंज भी कर दिनने हैं नेक्स्ट्टक्शिन ह stipend अगे शूड़ा canni ताइमे Umanki पहला डिसकस किता सिएगा कि जड़ा सबस्ट में कुंए बड़ेक्षिजन वन मंथा कटियों काया मैं है त्क्राइब कर स्ट करूपब undertaken ते मेरी सजेशन यह कि जदो में तुसी प्याग्राफ रीड करते हो ता तुसी उच्छी बोल के ही रीड करने हैं, मतलग उन्हों मुच नहीं पढ़ना हैं ते ओ 35 सेकेंड था नो पैराग्राफ रीड करने हैं उस तो विदिन थ्री सेकंड तुसी माइक दे विछ बोलना हैं ते ऐस तरह दा कुछ भी नहीं हैगा कि थानो speaking दे विच बहुत ज़्यादा time लग दे क्यूंकि speaking दे हर module दा time automatically set है जे तुसी within 3 seconds माइक दे विच नहीं बोले ता उने automatically थोड़ा कुछ भी नहीं पिक करना मतलब after 3 seconds तुसी जो मर्जी बोल रहे हो उस चीज़ दा कोई effect नहीं पहेगा ता computer ने थानो minimum score ही देना है जो minimum score है गया और 10 score है पैटर है कि तुसी जदो थानो मतलब read aloud आया ते तुसी अपना paragraph read कर ले उस तो बात उने एक beep सुनाई देगी उस beep तो बात उसी जदे बोलना start कर देना है क्योंकि जे तुसी तिन second तो बात बोल लोगे ता 30 computer ने उस paragraph दी उस speaking section दी कोई checking ही नहीं करनी उस particular paragraph दी सो speaking section section दे विच मतलब time दी कोई foundation नहीं है मतलब within 28 minutes और within 30 minutes तो अदा paper जड़ा है गया और आम नल complete हुंता है मतलब उत्थे अदा है ही नहीं है कि तुसी एक section दो ज्यादा time दे दो दूच्छे दे विच काट दे दो राइटिंग या listening दे विच में हो सकता है रीडिंग दे विच में हो सकता है बट speaking दे विच में दा कुछ भी नहीं है next on them how can I get an excellent score in the writing test मतलब तो अदा जड़ा writing दा score है ओ कि में वदिया हो सकता है कि मैं पहला discuss किता सीगा कि राइटिंग दे विच तुसी टैंपलेट नूँ फॉलो कर दे हो राइटिंग दे जड़े अपने particular modules ने ओ समराइज तुसी टैंपलेट मिलेगा उदे विच तुसी जड़ी ऐसे जिस टॉपिक ते था नूँ आया सिर्फ तुसी ओ लाइज नूँ फिट करना है ते similarly जड़ी summarized written text है ओधा भी text सुन दे हैं ओधा भी template है कि तुसी ओ समरी के में लिखनी है बट जेड़ा तुसी टैंपलेट फॉलो कर रहे हो ता ओधियां कुछ quality सुनियां चाहे दिया है मानलो तुसी 90 विचो marks ले रहे हो ते उस टैंपलेट फॉलो कर रहे हो ता थोड़े 70 प्लस या 80 प्लस marks राइटेंग दे विचोन ते उस टैंपलेट नूँ फॉलो करना ही तुसी ओधी coherence चेक करनी है ओधी sentence formation, grammar, spelling, word choices and structure बाले ए सारी चीज़ां matter कर दी है जदो भी तुसी कोई template नूँ फॉलो कर दे हो बाल क्योंकि ये सारे marks मतलब ये सारे modules तुसी राइटिंग दे विच काउंट हुंते हैं ति इना चीज़ां दा तुसी त्यान रखना है next question ओन दा है कि do I need to adhere strictly to the world limit in the summarized written text and an essay मतलब जड़ी word limit है ओधी मतलब उस within limit तुसी रहना या तुसी उस तो exceed कर सकते हो या थोड़े words जड़े हैं ओ काट हो सकते हैं so ज़े तुसी words थोड़े exceed हो रहे हैं तामी थोड़े marks कटनगे ज़े थोड़े word काट रहे हैं तामी थोड़े marks कटनगे ज़े आपा गाल करिए summarize written text दी ता एरी जड़ी word limit हुंदी है ओ 52-70 words दी हुंदी है कई software जो तुसी mock test वास्ती यूज़ कर दे हो प्रैक्टिस ले यूज़ कर दे ता होना चा 75 लिख्या होंदा है but final दे विश्ट सिर्फ 50-70 words दी limit है उस तो 70 तो ज़े थोड़ा word एक भी exceed कर गया ता उस दे marks दी deduction होईगी प्लस अगर 50 तो थोड़े words आ रहे हैं ता उत्थे भी थोड़े deduction होईगी similarly जे तुसी ऐसे दी गाल कर दे हो ता ऐसे दी जड़ी word limit हुंदी है ओ 200-300 words दी हुंदी है in case अगर थोड़े 300 तो exceed करने ने then your marks will be deducted and if your words are less than 200 then also your marks will be deducted बला दोना किसी से विछ थोड़े marks deduct होँगे चायो words cut रहेने चायो words bad रहेने last question on the speaking ते writing section दा can I replay the recorded audio? no you can't replay the recorded audio even मतलब जो था नो एक वार सुनाई दे गया तुसी ओनू भी replay नहीं कर सकते plus जो तुसी बोल लिया और record हो गया उसनों भी possible नहीं है कि तुसी replay करना है so better है कि जदो भी तुसी final even जा तुसी mark भी दिन दे हो या final जिता पला possible है यह नहीं है so जदो भी तुसी test दिन दे हो तो तुसी so समझ के बोलना है कि मैं अथे ए चीज बोलनी है क्योंकि दुबारा तुसी उत्थे उन्हों replay करके नहीं देख सकते कि मैं यह बोलता या मैं यह ठीक बोल लिया मतलब मैं तो कुछ गलता नहीं हो गया मैंनों दुबारा बोलता कुछ भी पॉसिबल नहीं है कि सिमिलरली जे तुसी रपीर संटेंस दिगाल का रहे हो और रीटेल लेक्ट्यों दिगाल का रहे हो जो ओडियो था उन्हों एक बर सुनाई देगी वो दुबारा तुसी रीपले करके नहीं सुन सकते मालों ओ चीज पॉसिबल नहीं है कि सो इन चीज़शंदा त्यान नखने हैं मतलब एक कुछ कुछ क्वेश्चेंस ने जो मतलब मैं बच्चे नाल जिननाल मेरी इंट्रेक्षन हुई है ता मतलब उना दे क्वेश्चेंस ने बट अगर तुसी मैं नूं मेल कर सकते हो मेरी मेल आईडी ते अमर्पीटी क्लासिज ते विच्पी लेक सक्देऊ ते मैंनु मेल भी का सक्देऊ ते ते मेरी ए रिक्वेस्ट आए सारय नू की प्लीज लाइक मै चैनल और सुस्क्राइब मै चैनल और प्लीज वाच दिस वीडियो फॉम स्टार्टिं तिल एंड थैंक यू फॉर वाचें दिस वीडियो